अगर आपका सो आगे थे मैं इस यूटूब चेमिश जिसका नाम है टक फो आर तो फ्रेंड अगर आपके प्ले स्टोर में बैटल गराउंड गेम जो है सो नहीं कर ला है तो आज की ये वीडियो आपके लिए होने वाली है इस वीडियो में मैं इस प्रोपलम को सॉल्व करके बताओंगा तो सिंपली आपको इस वीडियो को ल्श Parent तक देखना है बीन आपको करना यहां पर बैक आजाना है और आपको जाना है से्टिंग में लेक्ता को सेटिंग में जाने के बाद आपको एप manager में चले जाना है आपके phone में जहां भी हो app manager वहां आपको चले जाना है और app list पे click करना है app list पे जैसे ही click करेंगे जितने भी आपके phone में install app है वो so हो जाएंगे तो यहाँ पे आपको करना क्या है play store को ढूंड लेना है तो यहाँ पे यह देख लिजे play store दिख रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको करना क्या है storage uses का option उपर में दिख रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्लिक करना है storage uses पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे clear data का option दिखेगा तो यहाँ पर आपको किलिक करना है किलिक करने के बाद आपको जो है प्ले स्टोर का डेटा जो है किलियर कर देना है यहाँ पर किलिक कर गे तो यह देख लीजे मैंने अपने प्ले स्टोर का डेटा किलियर कर दिया है और अब simply back आते हैं और यहाँ से चलते हैं प्लेर स्टोर मैं प्लेर ऍरवे स्टोर में आने के बाद दूबारा जो है बेटल ग्राउंड को सर्च करूंगा तो यह देख लीजे बेटल ग्राउंड को जैसे ही मैंने सर्च किया प्लेर स्टोर में तो ये देख लीजे, सबसे उपर में ही दिख रहा है ये game battleground तो अगर आपके भी play store में battleground show नहीं कर रहा है तो इस तरह से आपको करके देखना है अगर show कर जाता है तो ठीक है नहीं तो आपको अपने phone का android version चेक करना है अगर battleground game आप खेलना चाते है अपने phone में आपका जो android version है वो 5.1 से उपर का होना चाहिए अगर आपका android version 5.1 से नीचे का है तो आपके play store में battleground game नहीं सो करेगा और नहीं install होगा तो यहीं दो कारण से battleground game play store पे सो नहीं करता है तो आज की वीडियो में यहीं बताने वाला था I hope यह वीडियो आपको पसंद आई हो वीडियो पसंद आई हो और वीडियो एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon दबाए तो आज के लिए बस इतना ही